CM Dhami का चला हंटर, दंगाइयों में मचा बवंडर, पुलिस का टूटा कहर, एक्शन का दिखा असर। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। अब वक्त हो चला है ऐसे मुद्दों पर विस्तार से बात करने का जो जनता, राज्य, देश और पूरी दुनिया पर असर डालते हैं। Haldwani में हमला करने वालों पर एक्शन जारी है। पुलिस लगातार दंगाइयों की धरपकड़ कर रही है, जहां हिंसा के सिलसिले में सोमवार को 10 लोगों को गिरफ्तार किया गया। पकड़े गए आरोपियों में दंगाइयों को बम के लिए पेट्रोल देने वाला एक आरोपी भी पकड़ा गया है। साथ ही एक दंगाई की चाल से भी पर्दा हटा है। वहीं मास्टरमाइंड अब्दुल मलिक पर शिकंजा लगातार कसता ही जा रहा है, जिसके बाद उसका सांस लेना भी मुश्किल हो गया है। तो आज बात होगी पकड़े गए 10 दंगाइयों की, बात होगी उनकी घिनौनी करतूतों की। तो चलिए शुरू करते हैं। उत्तराखंड के Haldwani हिंसा मामले में बड़ा एक्शन हुआ है। अब तक अड़सठ दंगाइयों को गिरफ्तार किया जा चुका है, जहां हिंसा के सिलसिले में सोमवार को फिर से 10 लोगों को गिरफ्तार किया। वहीं सोमवार को गिरफ्तार किए गए लोगों में अरबाज नाम का व्यक्ति भी शामिल है, जिसने पेट्रोल बम बनाने के लिए दंगाइयों को सामान और पेट्रोल दिया था। इन पेट्रोल बम को दंगाइयों ने पुलिसकर्मियों और नगर निकाय कर्मियों पर फेंका था। एसएसपी ने बताया कि उसके पास से 9 लीटर पेट्रोल भी जब्त किया गया है। नैनीताल के वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक प्रहलाद नारायण मीणा ने बताया कि मामले में सोमवार को 10 उपद्रवियों को गिरफ्तार किया। इन गिरफ्तारियों के साथ 8 फरवरी की घटना के संबंध में अब तक गिरफ्तार किए गए लोगों की संख्या बढ़कर अड़सठ हो गई है। वहीं Haldwani हिंसा के दो मुख्य आरोपी तस्लीम और वसीम को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं अरबाज ने शहजाद और फहजान को पेट्रोल दिया था। गिरफ्तार दंगाई मोहम्मद शुएब के पास से पुलिस ने लूटे हुए दो कारतूस भी बरामद किए हैं। नैनीताल पुलिस ने दंगाई तस्लीम, वसीम सिद्दीकी उर्फ हप्पा, नाजिम और उजैर को भी गिरफ्तार किया है। तस्लीम और वसीम की तलाशी के लिए Haldwani पुलिस ने शहर भर में पोस्टर भी लगाए थे। वहीं आपको बता दें कि जिन दंगाइयों को गिरफ्तार किया है उनमें से अधिकांश बनभूलपुरा के ही निवासी हैं, जहां दंगा हुआ था। पुलिस ने फरार आरोपियों के घरों की कुर्की भी की है, जहां एक तरफ पुलिस हर एक आरोपी को पकड़ने की पूरी कोशिश कर रही है, एक के बाद एक तगड़े एक्शन लिए जा रहे हैं, ताबड़तोड़ छापेमारी हो रही है, तो वहीं दूसरी तरफ फर्जी वीडियो बनाकर लोगों को भ्रमित किया जा रहा है और दंगाइयों को सही साबित किया जा रहा है। जहां भीड़ को हिंसा के लिए उकसाने के मोकीन के तमाम वीडियो फुटेज पुलिस के हाथ लगे, तो वहीं दूसरी तरफ खुद को आरोपों से बचाने के लिए सुनियोजित तरीके से उसने एक वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। बता दें कि बीते 8 फरवरी को Haldwani के बनभूलपुरा के उपद्रव के दिन ही मोकीन सैफी का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। वीडियो में मोकीन हिंसाग्रस्त इलाके में फंसे एक सिपाही को पानी पिलाते और उसकी चोट पोंछते दिखाई दे रहा है, लेकिन पुलिस को उसकी गिरफ्तारी से पहले ही कई ऐसे वीडियो फुटेज हाथ लगे थे जिसमें मोकीन हिंसा के दौरान भीड़ में आगे बढ़कर पथराव करते और लोगों को लगातार भड़काते हुए दिख रहा है। जब पुलिस ने छानबीन की तो कई जगहों पर सीसीटीवी फुटेज भी मिले, वो लोगों को भड़काते हुए ही दिखा। खुद को उपद्रव में नामजद होने और आरोपियों की सूची से बचाने को मोकीन ने हिंसा में घायल एक सिपाही को घर के अंदर करके उसे पानी पिलाया और उसकी चोट पोंछते हुए वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया, लेकिन उपद्रव के बाद वो फरार हो गया। पुख्ता सबूत पुलिस के हाथ लगे तो जांच टीम ने और भी सबूत जुटाने शुरू किए और उसे फिर धर दबोचा गया। वहीं जब मोस्ट वांटेड होने के बाद कोर्ट से कुर्की की कार्रवाई का आदेश हुआ, उससे पहले ही मोकीन पुलिस के हत्थे चढ़ गया था। फिलहाल मोकीन जेल में है, लेकिन पुलिस उसके खिलाफ और भी सबूत जुटाने में लगी है। Haldwani हिंसा में शामिल दंगाइयों को पकड़ने के लिए पुलिस की कई टीमें काम कर रही हैं। पुलिस की टीमें सर्विलांस के साथ ही अपने सोर्स की मदद से आरोपियों को पकड़ रही है। आरोपियों को पकड़ने के लिए सीसीटीवी फुटेज के साथ-साथ मोबाइल वीडियो भी देखे जा रहे हैं। वहीं आपको बता दें कि Haldwani हिंसा मामले में 3 एफआईआर दर्ज हुई थी। हिंसा में शामिल फरार आरोपियों को पुलिस ने पकड़कर जेल भेज दिया है, लेकिन हिंसा का मास्टरमाइंड अब्दुल मलिक और उसका बेटा अब्दुल मोईद घटना के बाद से फरार है। पुलिस उनकी तलाश में लगी है। यूपी, दिल्ली, हरियाणा से लेकर महाराष्ट्र तक पुलिस की कई टीमें फरार मलिक की गिरफ्तारी को लेकर दबिश दे रही है। उनके ऊपर इनाम घोषित किए जाने की भी तैयारी चल रही है। वहीं अब्दुल मलिक से अब 2.68 करोड़ रुपए की वसूली की जाएगी, क्योंकि जिस तरह खुलासा हुआ कि अब्दुल मलिक ही इस पूरे घटनाक्रम का मास्टरमाइंड था, अब्दुल मलिक से ही ये वसूली किए जाने को लेकर नगर निगम प्रशासन ने 2.68 करोड़ रुपए की आरसी जारी कर दी है। इस आरसी को वसूल किए जाने को लेकर डीएम को पत्र भेजा है। अब्दुल मलिक से अब तहसील प्रशासन वसूली करेगा। जहां सोमवार को नगर आयुक्त पंकज उपाध्याय ने आरसी जारी करते हुए वसूली को लेकर डीएम को पत्र भेज दिया। पत्र में कहा गया कि अब्दुल मलिक के कब्जे में सरकारी जमीन को हटाने के दौरान हुई हिंसा में निगम के कई वाहन के साथ-साथ सामान जला है। इस आगजनी के शिकार हुए सामान की कीमत लगभग 2.44 करोड़ है। कहा गया कि निगम की ओर से अब्दुल मलिक के घर पर नोटिस चस्पा किया गया है। 15 जनवरी तक पैसा जमा करने को भी कहा गया था। इसके बाद निगम ने वसूली के साथ प्रयास किए, लेकिन अभी तक वसूली नहीं हो सकी है। वहीं 15 फरवरी तक पैसा जमा करने को भी कहा गया था। इसके बाद निगम ने वसूली के सभी प्रयास किए, लेकिन अभी तक वसूली नहीं हो सकी है। डीएम को पत्र में लिखा गया है कि राजस्व विभाग 10 प्रतिशत की संग्रह लेता है, इसे लगाकर मलिक से 2.68 करोड़ रुपए की वसूली करवाई जाए। अब डीएम तहसील प्रशासन के माध्यम से ये वसूली करवाएगी। जहां Haldwani में भड़की हिंसा के मास्टरमाइंड अब्दुल मलिक की संपत्ति को बेचकर ये वसूली की जाएगी। इसमें वसूली का कार्य तहसील प्रशासन करेगा। नगर आयुक्त पंकज उपाध्याय के अनुसार अब्दुल मलिक अगर पैसा नहीं देता है तो मलिक के बैंक खाते फ्रीज किए जाएंगे, साथ ही उसकी संपत्ति को कुर्क करके वसूली की जाएगी। जहां अब्दुल मलिक की संपत्ति का ब्यौरा जुटाने में प्रशासन की टीम लगी है। इसमें पहाड़ में भी अब्दुल मलिक की संपत्ति का पता लगा है। Haldwani में भी भूमि का ब्यौरा जुटाया जा रहा है, जहां नगर निगम के ढाई करोड़ से अधिक के नुकसान की भरपाई का नोटिस अब्दुल मलिक को दे दिया गया है। ये राशि तय समय सीमा में जमा न होने के बाद नगर निगम ने आरसी काट दी है। अब इसकी वसूली की जिम्मेदारी राजस्व विभाग के पास आएगी। ऐसे में प्रशासन अभी से मलिक के आर्थिक स्रोत का पता लगाने में जुटी है। इसमें फिलहाल अब्दुल मलिक के आवास बरेली रोड पर एक कॉलेज का पता चला है। बताया जा रहा है कि वो भी नजूल की भूमि पर है। इसके साथ ही भूमिधरी वाली भूमि का भी पता लगाने में टीम जुटी है। इसमें कमलुआ गाजा रोड स्थित एक शैक्षणिक संस्थान का भी पता लगाया गया है। ये करीब 10 बीघा में है। इसकी कीमत भी 10 करोड़ के आसपास होने का अनुमान लगाया जाता है, पर यह कॉलेज मलिक के नाम पर है। इसके साथ ही भूमिधरी वाली भूमि का भी पता लगाने में टीम जुटी हुई है। इसमें कमलुआ गाजा रोड स्थित एक शैक्षणिक संस्थान का पता किया गया है। ये करीब 10 बीघा में है। इसकी कीमत भी 10 करोड़ के आसपास होने का अनुमान लगाया जा रहा है। पर यह कॉलेज मलिक के नाम पर ना होकर एक ट्रस्ट के नाम पर है, जिसका अध्यक्ष अब्दुल मलिक हो सकता है। इस तकनीकी पहलू को हल करने के लिए सभी विकल्पों को देखा जा रहा है। इस पर एसडीएम परितोष वर्मा का कहना है कि अभी डिटेल को एकत्र किया जा रहा है, उससे जुड़े अभिलेखों को देखा जाएगा। इधर मलिक की संपत्ति का ब्यौरा पहाड़ में तलाश किया जा रहा है। इसमें भीमताल, भवाली, नैनीताल में भूमि, फ्लैट आदि का पता लगाया जा रहा है। इसमें टीम पता लगा रही है कि संपत्ति किस रूप में है और कहां-कहां पर है, संपत्ति किसके नाम पर है, ये भी पता लगाया जा रहा है। गौरतलब है कि 8 फरवरी 2024 को Haldwani के बनभूलपुरा में अवैध अतिक्रमण कर बनाई गई मस्जिद और मदरसे को गिराने के लिए पुलिस और नगर निगम की टीम पहुंची थी। यहां दंगाई इस्लामी भीड़ ने उन्हें घेर कर हमला किया। उन पर पेट्रोल बम से हमला किया गया था। स्थानीय निवासियों ने नगर निगम के कर्मियों और पुलिस पर पथराव किया था और पेट्रोल बम फेंके थे, जिसके कारण कई पुलिसकर्मियों को एक थाने में शरण लेनी पड़ी।
जिसे भीड़ ने बाद में आग के हवाले कर दिया। पुलिस के अनुसार इस हिंसा में छह लोगों की मौत हो चुकी है और पुलिस और पत्रकारों के साथ साथ 300 से अधिक लोग घायल हुए, जिससे पुलिस और प्रशासन ने सख्त रवैया दिखाया। पुलिस अधिकारी ने बताया कि झड़प के बाद दर्ज की गई तीन प्राथमिकियों में नामजद 16 आरोपियों में से 12 को अब तक गिरफ्तार कर लिया है और बचे दंगाइयों को पकड़ने के लिए उनकी तलाश जारी है। इसी बीच Haldwani के बनभूलपुरा इलाके में कर्फ्यू में और ढील दे दी गई है और नैनीताल जिला प्रशासन ने रविवार को बताया कि कर्फ्यू अब केवल रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक ही रहेगा। हिंसा भड़काने वाले चाहे कोई भी हो, उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। पुलिस हर आरोपी के खिलाफ पुख्ता सबूत जुटाने में लगी है और सबूत मिलने पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी, जिससे दंगाइयों की सात पुश्तें भी याद रखें। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।